हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे हिंदी विषय का कार्यपत्रक 18 पाठ 12 जब मुझको साँप ने काटा। बच्चों, पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए जानवरों में जो आपको खतरनाक लगते हैं उन पर गोला लगाओ। तो इनमें से हमें खतरनाक जानवरों पर गोला करना है। तो पहला खतरनाक जानवर कौन सा है? सांप। उसके बाद खतरनाक क्या है? चीता। बिल्ली खतरनाक नहीं होती। और नेक्स्ट है हाथी। हाथी पालतू भी होते हैं और जंगली, इसीलिए ये खतरनाक इतना नहीं होता, लेकिन भालू जो होता है वो बहुत खतरनाक होता है। उसके बाद शेर को भी खतरनाक जानवरों की श्रेणी में, क्योंकि बहुत ही खतरनाक होता है। बच्चों, प्रश्न दूसरा है, ऐसे जीव जंतुओं का नाम लिखो जो रेंगते हुए चलते हैं, उछलते हुए चलते हैं, तैरते हैं और उड़ते हैं। तो सबसे पहले हम कौन से जानवर लिखते हैं? जो रेंगते हुए चलते हैं। तो सांप जो है वो रेंगता है, छिपकली भी रेंगती हुई चलती है, केंचुआ, केंचुआ भी रेंगने वाला जीव है, जोंक, सभी जानते हैं कि जोंक भी रेंगने वाले जीवों में आती है। उसके बाद अब हमें लिखने हैं उछलते हुए चलने वाले जीव जंतु। तो मेंढक जो है वो भी उछल के चलता है। खरगोश सभी देखते हैं कि वो उछल कर चलता है। टिड्डा एक से दूसरे स्थान पर पहुंचने के लिए जंप करता है, मतलब उछल के चलता है। और गिलहरी भी उछलने वाले जीव जंतुओं में आती है। अब लिखते हैं तैरने वाले जीव जंतु। सभी जानते हैं मछली, केकड़ा, कछुआ और मगरमच्छ, ये सभी पानी में रहते हैं और तैरने वाले जीव जंतु हैं। अब उसके बाद है उड़ने वाले जीव जंतु। कबूतर, कौआ, गोरैया, चील, ये सभी कौन हैं? उड़ने वाले जीव। बच्चों, प्रश्न तीसरा है, कहानी में पीतल के बर्तन का जिक्र किया गया था। आपने अपने आसपास किन किन चीज़ों के बर्तन देखे हैं? सभी बच्चे विभिन्न प्रकार के बर्तन देखते हैं अपने आसपास। तो अब हमें लिखना है कि आप कौन कौन से बर्तन देखते हैं। तो पहले टाइम में हम क्या देखते थे? मिट्टी के बर्तन। आज भी कुछ घरों में मिट्टी के बर्तन देखने को मिलते हैं। दूसरे हैं चांदी के बर्तन। सभी जानते हैं कहीं कहीं पर चांदी के बर्तन भी देखने को मिलते हैं। नंबर तीन है स्टील के बर्तन। स्टील के बर्तन सभी के घरों में पाए जाते हैं। और नंबर फोर है तांबे के बर्तन।
बच्चों, प्रश्न फोर है, नीचे लिखे शब्दों में जो शब्द घर से संबंधित नहीं है उन पर यह चिन्ह लगाओ, मतलब क्रॉस का चिन्ह लगाओ। आंगन, छत, बरामदा, अटारी, छज्जा, ये सभी क्या हैं? घर में पाए जाते हैं। आंगन भी सभी के घर में होता है, छत भी सभी के मकान की होती है और घर में बरामदा भी सभी के होता है, अटारी भी होती है और घर में छज्जा भी सभी के होता है। घर में लेकिन ना तो डाकघर होता है, ना घर में सड़क होती है, ना ही नहर होती है और ना ही बाजार, लेकिन रसोई जो है वो घर में ही पाई जाती है। सीढ़ियाँ सभी के घर में होती हैं। जोहड़, अस्तबल, खेत, ये सभी क्या हैं? ये घर में नहीं पाए जाते, ये सभी बाहर होते हैं। कमरा सभी के घर में कमरे होते हैं। प्रश्न पाँच है, सांप धीरे धीरे रेंग रहा था। यहाँ धीरे शब्द का दो बार प्रयोग हुआ है। धीरे जो शब्द है वो दो बार प्रयोग हुआ है। ऐसे ही कुछ शब्द नीचे लिखे गए हैं, आप उन शब्दों के वाक्य बनाओ। जैसे कि धीरे धीरे शब्द का वाक्य बनाया गया है, उसी प्रकार से हमें जो ये शब्द दिए गए हैं इनका वाक्य में प्रयोग करना है। तो पहला शब्द है कुतर कुतर। तो अब हमें वाक्य में इसका प्रयोग करना है। गिलहरी ने अमरूद कुतर कुतर कर खाया। तो हमने इस वाक्य में कुतर कुतर शब्द को प्रयोग किया है। वैसे ही नंबर दूसरा है घर घर। अब हमें इसका प्रयोग करना है। त्योहार घर घर में उत्साह से मनाए जाते हैं। इसका मतलब है कि सभी त्योहार प्रत्येक घर में उत्साह और खुशी के साथ मनाए जाते हैं। दूर दूर, दूर दूर तक लोगों को निमंत्रण भेजे गए। नेक्स्ट है कौन कौन, वाक्य के कौन कौन से भेद हैं। अब है बार बार, घर पर लिखने का अभ्यास बार बार करना चाहिए। बच्चों, आपको ये कार्यपत्रक समझ में आया होगा। Thanks for watching.